नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज की इस क्लास में जानते हैं हम लोग जो आपका कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस आया हुआ है, इससे पर्यटन के क्षेत्र में क्या समस्याएं उत्पन्न हुई हैं, उसी से संबंधित आपका ये आर्टिकल है। तो इसमें देखेंगे कि आखिर अभी क्यों चर्चा में है, उसके बाद एक सामान्य परिचय देख लेंगे इसका, और जो कोरोना वायरस से आपकी उत्पन्न चिंताएं हैं यानी कि समस्याएं हैं उन्हें भी देख लेंगे, और सरकार की तरफ से क्या प्रयास किए जा रहे हैं इसके लिए उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जो पर्यटन क्षेत्र है ये हमारी अर्थव्यवस्था में एक बहुत बड़े हिस्से के रूप में शामिल है, यानी कि योगदान देता है। ठीक है, जिस तरह के जिस तरह से आप लोग कृषि को लिख सकते हैं, कृषि हमारी अर्थव्यवस्था में हिस्सा है, पर पर्यटन उसी तरह से हिस्सा हुआ है। ठीक है, कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन महामारी के शुरू होने और फैलने के बाद उड़ान संचालन में निलंबन और उड़ान संचालन को स्थगित करने से भारतीय पर्यटन उद्योग को दो हज़ार बीस में एक दशमलव पच्चीस ट्रिलियन रुपये संभावित की राजस्व हानि होने का अनुमान किया गया है। समझ रहे, दो हज़ार बीस में कितना, एक दशमलव पच्चीस ट्रिलियन रुपये। पर्यटन का मतलब सीधा सा है कि आपने देखा होगा कि विदेशी आपके यहाँ घूमने आते हैं, जैसे ताजमहल हो गया, कुतुब मीनार हो गई, इस तरह से जो भी पर्यटक होते हैं ये स्थान देखने के लिए आते हैं आपके देश, तो उन्हीं से संबंधित एक परिचय इसका बात करें हम लोग तो कोविड नाइन्टीन का सबसे अधिक स्पष्ट एवं तत्काल प्रभाव होटल और पर्यटन क्षेत्र में इसके सभी भौगोलिक क्षेत्रों में देखा जाता है। आंतरिक पर्यटन, बाह्य पर्यटन और लगभग सभी ऊर्ध्वाधर अवकाश, साहसिक एम आई सी ई बैठकें, प्रोत्साहन सम्मेलन, प्रदर्शनियां, क्रूज और कॉर्पोरेट क्षेत्रों पर पड़ा है। यानी कि आपने देखा होगा जब से क्या होता है कि जब हमारे यहाँ कोई पर्यटक आ रहा है तो वो होटल में तो रहेगा, वहाँ खाना भी खाएगा, घूमेगा, इससे क्या रहता है कई लोग जुड़े रहते हैं। देखिए अब को, कोरोना वायरस से लॉकडाउन के चलते पर्यटक नहीं आ रहे, उसके बाद आपका होटल बंद है, उसके बाद आपका वहाँ खाना पर जो भी लोग लगे रहते थे उनका काम चौपट है, उसके बाद आप देखते हैं कि टैक्सी गाइड करने वाले सब काम ठप है। ठीक है, कई आपके यहाँ देश में मीटिंग उत्सव होती थी तो उन वो भी बंद हैं।
केयर रेटिंग्स के एक अध्ययन में कहा गया है कि यह आंकड़ा मार्च दो हज़ार बीस दो हज़ार उन्नीस की अपेक्षा मार्च दो हज़ार बीस में राजस्व में चालीस प्रतिशत की गिरावट दर्ज करता है। अप्रैल जून जून के दौरान भारतीय पर्यटन उद्योग को प्रतिवर्ष सालाना तेईस प्रतिशत की हानि का संकेत देते हुए उनहत्तर हजार चार सौ करोड़ रुपए की राजस्व घाटे की दर्ज करने की उम्मीद। उनहत्तर हजार चार सौ करोड़ एक बहुत बड़ी राशि होती है। द्वितीय अर्धवार्षिक ट्वेंटी ट्वेंटी दो हज़ार बीस के दौरान यदि वायरस प्रभाव कम हो जाता है तो हम उम्मीद करते हैं एफ टी ए अभी भी एफ ई ई यानी कि विदेशी मुद्रा की कमाई को पचास प्रतिशत तक कम करके छप्पन हजार एक सौ पचास करोड़ रुपए तक पहुंच जाएगा, जो द्वितीय काल द्वितीय अर्धवार्षिक दो हज़ार उन्नीस में एक लाख बारह हजार तीन सौ करोड़ रुपए था। अब आप ही सोचिए कि आपसे कहा जाए कि चीन चले जाइए, अमेरिका चले जाइए, इस समय घूम आइए, आपको कोई फ्री में भी अगर देगा वीजा और फ्री में भेजेगा, उल्टा पैसा देगा आपको, तो भी आप नहीं आएंगे। तो क्या होगा, कोरोना वायरस के हटने के बाद भी आप देखना कि साल दो साल तक तो लोग डरेंगे जाने से, ठीक है। जो हब बन बने हुए हैं, जो देश हब बने हुए हैं, सबसे ज़्यादा जिनकी संख्या है जहाँ, वहाँ लोग जाने से डरेंगे, ठीक है, ये कहीं फैल ना जाए, ये हमारे देश में ना आ जाए, या हम लोगों को ना हो जाए। आप अपने ही शहर में देखना कि लोग पहले क्या करते थे, मास्क मास्क नहीं लगाते थे, हाथ नहीं धोते थे, ठीक है, आ रहे हैं बस अंदर प्रवेश हो गए, ना हाथ धोया ना कुछ किया, ठीक है। अब क्या करेंगे लोग कि सबसे पहले आप देखिए हर जगह सबसे पहले आ रहे हैं बाहर से, हाथ धोए जा रहे हैं, सब लोग मास्क लगाए हुए हैं, तो कम से कम बदलाव तो आ रहा है, समझ रहे। भारत सरकार के साथ साथ दुनिया भर में सरकारों द्वारा लगाए गए विभिन्न यात्रा प्रतिबंधों को देखते हुए विभिन्न सम्मेलनों के लिए फॉरवर्ड बुकिंग और विदेशी गंतव्यों के लिए अवकाश यात्रा बुकिंग पहले ही रद्द की गई है। भारत में अधिकांश ग्रीष्मकालीन अवकाश बुकिंग केरल, राजस्थान, गोवा के राज्यों के लिए भी रद्द कर दी गई है, लगभग चालीस से पचास प्रतिशत, जिससे घरेलू पर्यटक प्रभावित होता है। आने वाले कुछ तिमाहियों में इनबाउंड और आउटबाउंड यात्रियों पर प्रभाव सबसे गंभीर होने की उम्मीद है। भारत का कुल विदेशी पर्यटक आगमन एफ टी ए दस दशमलव नौ मिलियन और विदेशी मुद्रा आय उन दो हज़ार उन्नीस के दौरान दो लाख दस हजार नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए रहा। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश और दिल्ली में विदेशी पर्यटकों के आगमन का लगभग साठ प्रतिशत के लिए उत्तरदायी है। हालांकि यह भारत में अस्सी से अधिक देशों के लिए यात्रा प्रतिबंध है और इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक लॉकडाउन के साथ साथ प्रमुख एयरलाइनों की अधिकांश उड़ानों को निलंबित कर दिया गया। भारतीय घरेलू के साथ साथ विदेशी यात्रा और पर्यटन उद्योगों को भी देखने की उम्मीद है। दो हज़ार बीस में तेज नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा, यानी कि इन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। उद्योग नौ ग्यारह के बड़े हमले और दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार नौ की आर्थिक मंदी से अधिक बड़ी मंदी से प्रभावित है। इसका मतलब यही हुआ कि दो हज़ार आठ नौ में जो आपकी यहाँ मंदी आई हुई थी विश्व में, उससे भयानक मंदी कोरोना वायरस से आने वाली है। अब बात करते हैं हम लोग उत्पन्न चिंताओं की। किसकी, इससे क्या उत्पन्न चिंताएं हैं? तो रोजगार की क्षति। कोरोना वायरस महामारी का भारत के पर्यटन क्षेत्र पर एक बुरा प्रभाव पड़ेगा, जिसमें उद्योग चार से पाँच करोड़ लोगों के लिए नौकरी में कटौती का अनुमान है। आप ले सकते हैं, जैसे कोई आपके यहाँ मान लीजिए आगरा का आगरा जाता है घूमने के लिए, ठीक है, तो वहाँ जहाँ रुकेगा, जो काम करने वाले हैं उनका भी रोजगार मिलता होगा, जो खाना बनाने वाले होंगे, जो इस काम में लगे हुए हैं उन्हें गाइड करने वाले हो गए, टैक्सी चलाने वाले, सबका रोजगार खत्म है बिल्कुल, क्योंकि आ ही नहीं रहा है कोई। किसके लिए खाना बनाएंगे, किसको घुमाएंगे, किसको गाइड करेंगे, तो रोजगार की क्षति। फिर है आपकी राजस्व हानि। वर्तमान लॉकडाउन के कारण पर्यटन और आतिथ्य क्षेत्र सबसे अधिक प्रभावित क्षेत्र रहा है, क्योंकि पूरे देश को एक ठहराव में लाया गया और इसमें लगभग नया राजस्व शून्य है। मौजूदा संकट के संबंध में अनिश्चितता को देखते हुए इस क्षेत्र में भविष्य के निवेश निर्णयों पर प्रभाव पड़ सकता है। अब इस तरह से आप लोग सक, ले सकते हैं कि आपने देखा होगा कि मार्च से आपका लगभग सब काम ठप पड़ा हुआ है। लास्ट मार्च मार्च से ना कोई आय हो रही है, ना कोई काम चल रहा है, तो राजस्व की हानि होना स्वाभाविक भी है। पर आपका विदेशी मुद्रा का नुकसान। यात्रा और पर्यटन के क्षेत्र भारत के लिए विदेशी मुद्रा का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। इस क्षेत्र की समस्या से विदेशी मुद्रा रिजर्व पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है।
यही क्या होता था कि हमारे यहाँ जो विदेश विदेशी आते हैं तो वो क्या करते हैं कि अपने यहाँ का जो डॉलर है उसे वहाँ वो लोग जमा करते हैं, उसके बाद हमारे यहाँ उसे पैसे में बदला जाता है। ठीक है, क्योंकि घूमने के लिए यहाँ डॉलर तो चलेगा नहीं, तो पैसे की ज़रूरत पड़ती है। तो जो डॉलर वहाँ जमा हो रहे हैं वो हमारे भारत के या हमारे इंडियन के एक भारत क्या होता है अकाउंट, उसमें जमा हो जाते हैं। आप इस तरह से ले सकते हैं कि विदेशी मुद्रा का एक खाता कि वहाँ से जो भी जमा करेगा उसके बाद यहाँ जैसे मिलेगा तो उसमें भारत को विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती थी, लेकिन सब ठप पड़ा हुआ है तो विदेशी मुद्रा भी रुका हुआ है। अब बात करते हैं पुनरुद्धार की सर, के सरकारी प्रयास, लघु लघु अवधि के उपाय। वर्तमान में इस क्षेत्र की समस्या तरलता की कमी, वेतन का भुगतान आदि के संबंध में प्रमुख चिंता है। अल्पावधि में ऋण पर स्थगन के रूप में राज्य के समर्थन की जरूरत है जब तक लॉकडाउन खत्म नहीं हो जाता। वैधानिक समय सीमा का विस्तार, कम ब्याज ऋण, कर में कटौती आदि प्रदान करना जो इस क्षेत्र में पर्याप्त तरलता सुनिश्चित करने और क्षेत्र को सुनिश्चित करने में मदद कर सकता है। सरकार अपने राजस्व रोजगार रखरखाव के मानदंडों के आधार पर होटलों को सब्सिडी प्रदान करने पर विचार कर सकती है। यह कदम मालिकों को नौकरी में कटौती करने से रोक सकता है। इस तरह अर्थव्यवस्था में इसके प्रभाव से बचने में मदद कर सकता है। ऐसी खबर आई है कि कई सरकारें आपातकालीन स्थिति में अतिरिक्त बेड क्षमता के लिए होटलों में खाली कमरों को एक बैकअप विकल्प के रूप में उपयोग करने पर विचार कर रही है। सरकार ऐसे होटलों की सेवाओं के लिए एक छोटा सा शुल्क देने पर विचार कर सकती है जो उन्हें अपने वित्त को बनाए रखने में मदद कर सकता है। ये भी आपका अच्छा है। जो खाली डले हुए हैं अस्पताल, जैसे कई होटल आपके खाली पड़े हुए हैं, अब वहाँ कोई ठहर भी नहीं रहा है ना, तो उन्हें एक अस्पताल के रूप में बदलने के लिए बदल कर कुछ समय के लिए यूज कर लेंगे, उसका रेंट दे देंगे। ठीक है, इससे ना होटलों के मालिकों पर असर पड़ेगा, ना जो वहाँ लगे होंगे लोग उन पर असर पड़ेगा। फिर बात करते हैं दीर्घकालिक उपाय। लंबी अवधि में सरकार कुछ नीति उपायों के माध्यम से इस क्षेत्र के लिए व्यापार को प्रेरित करने के लिए रचनात्मक समाधान तलाशने चाहिए। इसमें भारतीय कंपनियों को कर कटौती प्रदान करके होटलों में अपनी बैठक आयोजित करने के लिए प्रोत्साहित किया जा सकता है। सरकार की नीतियों को भी घरेलू यात्रा को प्रोत्साहित करना चाहिए। इस तथ्य को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन से योगदान को पुनर्प्राप्त करने के लिए अधिक समय की आवश्यकता होगी।
बात करते हैं भारत में पर्यटन। यहाँ आपको पता चल जाएगा कि भारत में पर्यटन की स्थिति क्या है। भारत में पर्यटन देश की अर्थव्यवस्था के लिए महत्वपूर्ण है और तेजी से बढ़ रहा था ये पर्यटन। विश्व यात्रा और पर्यटन परिषद ने गणना की कि पर्यटन ने दो हज़ार अठारह में सोलह दशमलव इक्यानवे सोलह दशमलव इक्यानवे लाख करोड़ यानी कि दो सौ चालीस बिलियन यू एस डॉलर या फिर नौ दशमलव दो प्रतिशत भारत की जी डी पी का उत्पादन किया है। यानी कि जो आपकी जी डी पी है उसमें इसका योगदान नौ दशमलव दो प्रतिशत है। बयालीस दशमलव छः सौ तिहत्तर मिलियन नौकरियां अपने कुल रोजगार का आठ दशमलव एक प्रतिशत भाग था दो हज़ार अठारह में। इस क्षेत्र को दो हज़ार अट्ठाईस तक छह दशमलव नौ प्रतिशत बत्तीस दशमलव जीरो पाँच लाख करोड़ यानी कि चार सौ पचास बिलियन यू एस डॉलर की वार्षिक दर से बढ़ने का अनुमान था। जी डी पी का नौ दशमलव नौ प्रतिशत। अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह में भारत के चिकित्सा पर्यटक क्षेत्र का मूल्य तीन बिलियन डॉलर था। इसे दो हज़ार बीस तक सात से आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंचाने का अनुमान है। दो हज़ार चौदह में एक लाख चौरासी हज़ार दो सौ अंठानवे विदेशी रोगियों ने चिकित्सा के लिए भारत की यात्रा की थी। क्या होता है कि आपने कई बार सुना होगा कि विदेशी हमारे यहाँ इलाज करवाने के लिए आते हैं। हमारे यहाँ वहाँ की जगह यहाँ सस्ता है, मतलब अगर वहाँ किसी का बीमारी का इलाज एक लाख रुपये में हो रहा है तो वही हमारे यहाँ पच्चीस हज़ार में हो जाता है। समझ में आया? बड़ा सस्ता है हमारे यहाँ चिकित्सा से क्षेत्र, तो इसलिए विदेशी हमारे यहाँ बहुत आते हैं अपना इलाज करवाने के लिए। भारत में रोजगारहीन विकास के मुद्दे को देखते हुए यह देश में एक महत्वपूर्ण रोजगार सृजन क्षेत्र है। विशेष रूप से यह कुशल से लेकर अकुशल लोगों तक की पेशेवरों की एक विस्तृत विस्तृत श्रृंखला के लिए रोजगार अवसर प्रदान करता है। भारत में विकास क्षेत्रीय असमानता को देखते हुए विकेंद्रीकृत विकास को सुनिश्चित करने में इस क्षेत्र की भी महत्वपूर्ण भूमिका है। यात्रा और पर्यटन क्षेत्र भारत के लिए विदेशी मुद्रा का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस ने कुल एक सौ चालीस देशों में से भारत को चौंतीसवां स्थान दिया। दो हज़ार सत्रह में इस रिपोर्ट में भारत का स्थान छह स्थानों पर अपनी रैंकिंग में सुधार किया, जो शीर्ष पच्चीस देशों में सबसे बड़ा सुधार था। ठीक है, दो हज़ार में दो हज़ार उन्नीस में इसका चौंतीसवां स्थान था भारत एक सौ चालीस देशों में। अब इसमें देख लेते हैं कि आखिर आगे की राय क्या हो सकती है। यह तथ्य उचित है कि पर्यटन क्षेत्र से समाज का निचले से निचला वर्ग और ऊपरी वर्ग समान रूप से प्रभावित है, परंतु जब बात सर्वाइव सर्वाइवल की हो तब अन्य सभी मानक गौण हो जाते हैं। अतः आवश्यक सेवाओं की आपूर्ति सुनिश्चित रखते हुए सरकार को पर्यटन क्षेत्र की समस्याओं का उचित निस्तारण करना चाहिए। ठीक, तो ये आर्टिकल था आपका पर्यटन और कोविड नाइन्टीन से संबंधित।